नोन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स स्वामी आज 14 साल के घोर वनवास के बाद आज हमारे पुत्र राम और लक्ष्मन सिता के साथ दानों पर विजय प्राप्त करके लौट रहे हैं आज मुझे इस खुशी के मोके पर आस्मान भी छोटा लग रहा है फिर भी मुझे एक ही बात का दुख है क्या आज आप नहीं है स्वामी अगर आप होते तो अगर आज आप होते तो मैथिली अज सियावर राम चंद्र पधार रहे हैं और साथ में ये भी है इनकी छोटे भाई हाँ लक्ष्मन भाई हाँ मैथिली अज 14 साल के बाद मेरे हाथों को प्रभू के चरण को स्परश करने का अउसर प्राप्त होगा चोदा चोदा साल के मेरे तुरुशित नयन आज इनके दर्शन पाएंगे मैत्री जाओ मेरे आभुशन लेयाओ कीमती से कीमती वस्र लेयाओ एक ही सुगन से पूरी अयोध्या महक उटे ऐसे अत्तर लेयाओ मालवी का आज मैं अपने हातों से अपने आप को शुंगार करूंगी आज मैं बहुत खुश हो मैथिली क्या कर रही हो मंथरा अंगर आना चाहती हूँ राजमाता जाओ यहाँ से पर मेरी बात तो सुनो ऐसी भी कोई जरुरत नहीं पर राजमाता, राम, सीता और लक्षमन वनवास से आ रहे हैं मुझे पता है पूरा महल पूरी नगरी सच चुकी है हम भी राम सीता का स्वागत करेंगे लेकिन अंधकार से पर राजमाता, हमारे इस महल का अंधकार राम चंद्रजी के आगमन के वज़े से हमारे रुधय में बसे हुए अंधकार को कब लाब होगा उन्हें खराब लगेगा खराब? महराज के पास राम वनवास का वचन मांगे तभी हमें खराब नहीं लगा था मेरे पूत्र भरत को अयोध्य की राजगदी देने के लिए उसके पिता को मृत्यों आई उस बात का हमें दुख नहीं हुआ अभी खराब लगेगा धन्य है आप माता धन्य है आप बेटा भरत पुत्र? क्या राम आपके पुत्र नहीं है? आपने एक को राजगती दी और दूसरे को बनवास आप सिर्फ एक पुत्र की माता बन कर रहे गई सबकी नहीं आप एक आँख से विचार कर रही है और ये सही है भरत! रगुकूल की सुएड़ा अक्षर के इत्यास में अपना नाम काले अक्षर में लिखा जाएगा मा इत्यास के पन्नम में अपना नाम मिट्टी में मिल जाएगा मा मुझे ये दुख है कि मैंने आपके कोक से जनम लिया मा सुना मंथरा भरत अभी भी उसकी माता कोक्षमा नहीं कर पाया मैंने तो उसके अच्छे के लिए किया पर उसकी नजर में मैं गुनेगार हो गई मैं गुनेगार हो गई माता के रुधै को संतान कभी भी शमा नहीं कर पायेगी शमा नहीं कर पायेगी प्रिया राम माता केके बचन के आधर पर आपको बेदखल कर दिया और उनका ये पुत्र के पैरों की पूजा करता है बनवास में आपके चरणों को तकलिफ तो नहीं हो रहा है ना हमें माफ कीजिए तुद वुई पकार ज़िए झापके चरणों को सह सचा चरणों आयता कब आए दिस वामी? देवी, 14-14 साल वन्वास में बिते हैं, और अभी थोड़ी सी पल के लिए इतनी व्याकुलत हैं हा स्वामी, माताओं के चरंड स्पर्ष करने के लिए मन अधिर हो रहा है माता क्या सिर्वाद तो सदेव संतान के साथी रहते हैं नहीं तो ये वन्वास के कष्ट वाले दिन कैसे बिते सत्य है स्वामी इतनी कलक्ती दूप निकली थी इतने सालों में लेकिन अब भगवान की मेरबानी हुई है, बारिस हुई है अपने गाउं में नगर के सारों के कपड़े में ने धोए, बत तुमारा मल ना मन न धो पाई चुपकर, ओ मल तेरे मन में है, वो अगर निकल जाए तो धोबी का ख्या होगा धोबी अगर मन के मल धोने लगते तो फिर भगवान की तो दया होती नहीं ये तुमने क्या बोल दिया? मेरे को आख मत दिखा समझी, अरे राम, ये 14 साल की जगा पे 4 साल में ही वापस आ जाते तो ये में धुले हुए कबर पेना था, चलता अभी यास माता राणी, राम चंदर जी पधार है राम, सीता चिरन जी बहो पुत्री, हमेशा खुश रहो सदा अपने पती का साथ निभाओ राम, बेटा, बेटी माता, बेटा सीता, जाई आराम कीजिए मा कॉएक थे भी आशिर्वाद लेखे आता है जी हाँ, मा कॉएके के आशिर्वाद के बिना हमारा आग्मान अधूरा रहेगा राजमता क्या आप राम को आशिर्वाद नहीं धेंगे तुब्हे मेरे आशिर्वाद की ज़रुरत है जिसने तुमारे पासे अर्दा का राज्ज चेंड लिया, जिसने तुमारे मस्तक से पीता का छत्रचाया चेंड ली, उसके बदले वनवास भेज दिया राज माते, आपने जो मुझे वनवास ना दिया होता, तो रुसी मुनियों के आश्रम में, धार्मिक कारियों में विगना डालने वाले राक्सरसों को मारने का में निमीत ना बना होता, माँ परंदु राम मा, आपके पुत्र की सक्ति को आपने पैचान है, मेरे भाग की लकिर को आपने पैचान है मा, और वचन के खातिर आपने मुझे वनवास दिलाए, और कलंग का काला टिका लगा लिया मा, फिर भी आपने इस उपकार की किसी को भनक ना लगने दिया, किसी को जानने नहीं दिय राम बेटा राम मेरा संपूर्ण जीवन मा आपके चर्णों में अरपन करता हूं और आप अपने राम को आशिर्वाच से वंचीत रखेंगे मा चिरन जी भी भो बेटा पिजे होना मेरे राम मा मुझे छवा किजे मा बेटा होकर मैं अपनी मा की आदेस को कैसे ठुक रहा हूं और आपने अन्याय किया नहीं मा हाँ सुप्रिये पती के आगमन पर आशु बहा रही हो आशित विरहा के होते हैं ये तो मिलन की मोती हैं 14-14 साल के बाद भी मैंने अपने आपको विरह के समुद्र में खो दिया तभी ये मोती प्राप्त हुए है हमारे सद बनवास आने के लिए तुम बहुत उत्साहित थी मगर मैं तुम्हें महल में रहने के लिए कह गया अन्याय किया मैंने आपके रुधे में मेरा सुक वसा ह रसफाना हुए सवामी मैं महल में रहने वाली विरह में बेटूंगी बढ़ वरवास नहीं बेटूंगी ऐसे आपकी दिली चाहत थी न सत्य कहा उर्मिला और अगर मैं आप लोगों के साथ आती तो माता कौशल आर माता सुमित्रा का खयाल कौन रखता मैं महल में रहकर तो औनों की सेवा का सोभागी मुझे प्राप्티 हुआ धन्य हो देवी धन्य हो specule me पत्नियानि की पति का अर्धा अंग पति की छाया और अपनी छाया को अपने से दूर मत करना कैर्ष नहीं होगा foreign छाया कासित्व नहीं रहेगा स्वामी. लेह पनुतों खाल आने। आघे भयाा। आगे भईया। हाँ भरत। याजयत आजयत अकर रहा है। महाराज की याद आ गई। हाँ। उनसे पुत्रवियोग ना झेला लया। अब उनकी आप अंती मिच्छा पूरी कर दीजिए आप आ गये हैं तो उनकी अंती मिच्छा पूरी कर दीजिए किन्तु भरत मैंने कभी तुम्हें मुझसे अलग समझाई नहीं आने वाला समय ये शाक्षी रहेगा कि राम और भरत दोनों अलग नहीं है हाँ भाई और आप इस राज्य को सुविकार करके आप इस जिम्मेदारी से मुझे मुख किजिए प्रभू सुविकार कर लीजे मेरे बड़ी भाईया मैं आपके चरण स्वर्ष करता हूँ भरत सुविकार किजिए तुम्हारी खुसी में मेरी खुसी समाई है मेरे भाई बरत स्वामी राज्य सच्चा और सुन्दर है पर सच्ची इंसान का मन समझना मुश्किल है आप भरत के सच्चे प्यार को समझ पाए और राज्य स्विकार करोंगे इसकी सम्मती देखकर भरत ने आपका मान रख लिया हाँ सीते किन्तु में इस राज्य को संभल पाऊंगा अपनी प्रज्या के सुख दुख को में समझ पाऊंगा प्रज्या की सेवा करने में ये राजमहल की दिवारे आली तो नहीं आएगी दिल में अगर भावना सच्ची होगी तो निर्ज्यु दिवारे बीच में नहीं आएगी स्वामी मुझे विश्वास है माताओ के असिर्वात रगु बंधु के सहकार आपका भरपुर साथ रहेगा तो ये विश्वास भी आपका अटल रहेगा सत्य होगा स्वामी सत्य होगा आप आदर्श पुत्र हो आदर्श पती हो आदर्श पुरुष हो तो आप आदर्श राजा भी जरूर बन सकते हो मेरी प्रिये आदर्श पिता का मुझे कब सुख मिलेगा प्रभू आप भी न मतलब पहले आपका राज्या भी शेक तो होनी दी आर्य पुत्र राम आसे अयोध्य पती का पद करहन कर रहे हो राजा राम के ऐसे प्रजा में शिक्षा और संस्कार होने चाहिए इनके धन वैभव और सुख में ब्रिद्धी कीजेगा पाप का नाश और धरम की रक्षा कीजेगा राम राज्य में प्रजा सुखी, निर्भय, संस्कारी और ज्यानी बने ये मेरा अशिर्वाद है बोलो राजा राम चंध्रकी जै राजा राम चंध्रकी जै स्वस्तिना इंदो अ व्रद्वश्रवाहा स्वस्तिना पूखा विश्व वेदाहा स्वस्तिनस्ता रक्ष्यो आरिष्ट ने भी स्वस्तिनो ब्रायत्वातिद्र चातू अनम गान्यम पशुपुत्र लाभं सता संबत सरं जीर्गमायु रस्तू सरे जनादू बोलो राजा रामचांद्र की जैए सुन्दा अती सुन्दा आज के सुब आउसर पर आपकी कला के लिए भेट सिटारिया आये संगीत वादक स्वामी आप एक व्युप्ति को फूल रहे हूँ कौन देवी जो आपको और लक्षमन को अपने दिल में बसाया है अशोक वाटिका में जिसने आपकी अंगुटे में मुझे अपने दर्शन करवाए लंका पती के युद्धे के दर्मयान लक्षमन के प्राण बचाने के लिए संजीवनी बूटी लेकर आए पवन पुत्र हनुमान की बाद कर रही हो? हाँ देव उनको उपहार देकर उनका आदर कीजिए किन्तु देवी पवन पुत्र का ये उपकार उनकी सेवा उपहार से भी बढ़के सीते क्या ये उपहार स्वीकार इंगे? क्यों नहीं स्वीकार करेंगे? तो अवस ये दिजिए आपके हच्सी दिजिए पवन पुत्र लो ये हार स्वीकार करके हमें धन्य कर दो आपकी बहुत-बहुत कृपा माता श्री मुझे खुशी होगी ये स्वीकारो आपकी सेवा करके मैं धन्य हो गया पवन पुत्री उपहार पसंद नहीं आया क्या हे माताश्री ये तो इसके टुकडे करके आप इसमें क्या देख रहे हो नाम प्रभु का नाम इतने मोती में मेरे स्वामे का नाम एक भी मोती में नहीं मिला फिर ये मोती मेरे किस काम का जिसमें मेरे प्रभु का नाम नहीं इन मोती का मेरे लिए कोई कीमत नहीं पवन पुत्रे आप प्रभू के परंभक्त हो आपके रुधे में प्रभू की मुर्ती तो होंगी प्रभू की किरपा है माला के टुकडे करके उसमें प्रभू की मुर्ती है की नहीं उसकी जाज तो कर ली पर आपके रुधे में मुर्ती है की नहीं उसकी चार्च कौन करेगा? क्या ये आप साबित कर सकोगे? देवी, सत्य भक्त का पट नहीं कर सकता मा, आज मैं दिखाता हूँ. प्रभु राम, आपकी अनुमती चाहिए. जै श्री राम! आम नमस्णी वाय, जै आपके अनुमती चाहिए. ए पगले भोगाश्र。 जी, मुझे कहा? हाँ जी यह लड़कियों के स्नान करने की जगह पर प्रभु का स्वरण करने ही बैठे हो समा करो देवी मैं ब्रह्मचारी हूँ क्या कहा अनविद में इतने बड़े होकर फिर भी स्त्रीकुरुष के बारे में नहीं नहीं देवी इस भुमी का इस भुमी से मैं अंजान हूँ इस जुनेगाव में मेरा आश्रम है पहली बार बाहर निकलाओं आश्रम से तो तो मैं मुर्खी हूँ कि इस अंजान इंसान को अपना समझा आपका मन दुखी हुआ ना शमा तो मुझे मांगने चाहिए मुझे शमा करो देवी क्यों कह रहा हो मेरा नाम वसंधरा है देवी देवी आप वसंधरा भू धरा गंग धरा यसो धरा के विशो की कोई भी धरा हो भले आप कदम बरी भी हो परन्तु आपका यह जो अंग गिला है वस्त्रों को तो क्या हुआ मुझे सर्दी नहीं लेगी गी असरत्य उचनम और सत्य उचनम हाँ परन्तु देवी इस तरह से मेरे समीप मत ख़ले रहिए और मेरा मन विचलत हो रहा है आप क्रीपा करके यहां से जाईए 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 जाई समचारी हूँ और हमारे मन स्त्री दर्शन के स्त्री स्पर्श वर्जीत है कोई वज़ा त्री नाम प्रभु सरण में बाधा है ओ मतलब इसकार था यह आपका जनम तो आपके पिता नहीं किया होगा ना आप जैसे सुन्दर नव यूतियों को ऐसे सब्द नहीं अच्छे लगते देवी और आपके जैसे सादू पुर्शो को भी अच्छा नहीं लगता वत्स प्रभु के नाम पे स्त्री जाति को धुटकार दे हो मुझे बताओ तो कि आपके कौनसे बगवान कुवारे है आपके माला आपके आखें और आपने गहीं मुझे छुरा मत रेखे प्रभु फसके पाप से मुझे फिर्से परना गंगा ऊगाश्नान गंग अ श्री घं मातलर पालो मन भर्कार आhdो पाने में पड़े रहो आप यहां से जाईए जाईए ठीक है जैसे आपके इच्छा पर मैं हर दिन यहां पर स्नान करने आती हूं आओगे ना आ ना आती हूं आपगे छिन यहां से जाईए जैसे जाओगे ळुटेरे यहां से जाईए यहां से जाईए